देखेंगे इसका सेट नंबर फोर। इसके पहले का हमने जो है तीन सेट ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, ठीक है। तो आप सभी लोग को हम सेट नंबर फोर दिखा देते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका सेट नंबर फोर है। आपका जो परीक्षा हुआ है आप यहाँ पे देख सकते हैं तेईस फरवरी 2015 को जो आपका एग्जाम हुआ है उसी को हम पेपर देखने वाले हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये रहा हमारा पेपर। देखिए बीएसएससी द्वितीय स्नातक स्तरीय प्रारंभिक परीक्षा का हल प्रश्न पत्र। देखिए अगर आप सभी लोग बिहार एसएससी यानी बीएसएससी का एग्जाम निकालना है, जितना भी आपका क्वेश्चन आपका प्रीवियस ईयर का है उसको आप ध्यान से देखिए और कोशिश कीजिए कि जहाँ जहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है उस टॉपिक को क्लियर करते चलिए, ठीक है। और यहाँ से ही आपका क्वेश्चन जो है दोस्तों बीएसएससी का बनेगा। तो चलिए उम्मीद करेंगे कि आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे और जो आपका पीछे वीडियो शूट छूट गया है आप उसको देखने का प्रयास कीजिए ताकि वहाँ से आपका कंप्लीट हो जाए। देखिए पहला हमारा है ग्रेबी ग्रेबियल गार्सिया मार्केज की मृत्यु सत्रह चार दो हज़ार चौदह को हुआ। वे कौन थे? वह कौन थे दोस्तों? तो नोबेल पुरस्कार प्राप्त साहित्यकार थे। यानी आंसर हमारा जो है पहले का बी सही आंसर हो जाएगा। इन्हें उन्नीस सौ बयासी में साहित्य का नोबेल पुरस्कार दोस्तों दिया गया था। अगला हमारा प्रश्न है कि वर्ष 2014 में विंबलडन महिला एकल खिताब जो है किसने जीता है? विंबलडन जो आपका महिला एकल का खिताब है किसने जीता है? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, पेट्रा क्वितोवा हो जाएगा, पेट्रा क्वितोवा। ऑप्शन नंबर हमारा जो है दूसरे का डी हो जाएगा। अगर हम बात करते हैं पेट्रा क्वितोवा तो चेक गणराज्य की निवासी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है सही नहीं है? कौन सा हमारा युग्म इसमें गलत है? देखिए दक्षिण अफ्रीका जो है आपका जोहान्सबर्ग दोस्तों यही हमारा जो है गलत हो जाएगा। दक्षिण अफ्रीका की राजधानी की बात करते हैं तो प्रिटोरिया है। क्या है? प्रिटोरिया। बाकी जो मिस्र है दोस्तों काहिरा सही है। सूडान की बात करते हैं तो खार्तूम सही है और केन्या की आपका नैरोबी सही है। अगला प्रश्न है कि द द गाइड उपन्यास के लेखक कौन है? द गाइड उपन्यास के लेखक कौन है? तो ये आपके हो जाएंगे आर के नारायण। आर के नारायण दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। देखिए आर के नारायण ने द डार्क रूम, उसके बाद मालगुडी डेज, उसके बाद गाइड माई डेज, ये सब जो है पुस्तक इन्हीं के द्वारा जो है लिखा गया है। अगला कि हीराकुंड बांध किस नदी पर अवस्थित है? देखिए हीराकुंड बांध की बात करते हैं तो ये आपको महानदी पर देखने को मिलता है। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा। महानदी छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले में सिहावा नामक पर्वत श्रेणी के समीप से निकलकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। अगर हम महानदी की लंबाई की बात करते हैं लगभग में तो आठ सौ पचासी किलोमीटर यहाँ पे हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से किस फसल की खेती भारत में सर्वाधिक क्षेत्रफल में होती है?
तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, धान जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए धान दोस्तों भारत की मुख्य खाद्य फसल है, ठीक है। दक्षिण पूर्व एशिया की मुख्य खाद्य फसल धान आपका माना जाता है और विश्व की प्रमुख या फिर मुख्य जो है खाद्य फसल आपका गेहूं है। दिनार किस देश की मुद्रा है? देखिए दिनार की बात करते हैं तो इराक का दोस्तों मुद्रा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर हम चीन की बात करते हैं, जो चीन का मुद्रा क्या है तो युआन है और चीन की राजधानी आपका बीजिंग हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। और वही अगर हम ईरान की बात करते हैं तो रियाल इसका मुद्रा है और जो राजधानी है तेहरान है। आगे हमारा प्रश्न है कि मालगुड़ी डेज के रचनाकार कौन है? आर के नारायण हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा जो है आठवें का बी हो जाएगा, R K Narayan, option number B. देखिए कुछ आप इसको समझिएगा, जैसे पुस्तक से आपका क्वेश्चन पक्का आएगा, आप इस टॉपिक को याद कर लीजिए बीएसएससी एग्जाम में। निम्नलिखित में से कौन सी महारत्न कंपनी नहीं है? इनमें से हमारा कौन सा महारत्न कंपनी नहीं है? तो पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन लिमिटेड ये आपका महारत्न कंपनी के अंतर्गत नहीं आता है। देखिए वर्तमान में पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन लिमिटेड जो है दोस्तों महारत्न कंपनी बन चुकी है फिलहाल में अगर देखा जाए तो, उस टाइम नहीं था। वैसे भारत सरकार ने मिनी रत्न, नवरत्न और महारत्न के महारत्न में कंपनियों को बांट दिया है या फिर बांटा गया है। अगला है कि गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा क्षेत्र का वन निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? कौन से नाम से इसको हम जानते हैं? तो सुंदरवन हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का। कालिदास सम्मान पुरस्कार प्रारंभ किया गया किसके द्वारा? तो ये जो आपका प्रारंभ किया गया है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा शुरू किया गया है, ऑप्शन नंबर हमारा सी हो जाएगा। भारत अंतरिक्ष भारत अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह समारोह जो है 20 से 30 नवंबर 2014 के बीच कहाँ पर आयोजित दोस्तों किया गया था? तो ये किया गया था आपका गोवा में। कहाँ पे? Goa, option number D. Panchatantra के रचनाकार कौन है? तो सभी को पता ही होगा, जो कि विष्णु शर्मा है, ऑप्शन नंबर हमारा बी हो जाएगा। वही अगर हम बात कर लेते हैं चाणक्य के बारे में तो अर्थशास्त्र हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि बर्मा ब्रिटिश भारत से कब अलग हुआ है? बर्मा जो है ब्रिटिश भारत से कब अलग हुआ है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1935 में, वर्ष 1935, ऑप्शन नंबर सी। देखिए बर्मा और अंग्रेज के बीच तीसरा युद्ध हुआ, अंततः इसे लॉर्ड डफरिन के काल में मिला लिया गया है। पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुआ था? देखिए पटना उच्च न्यायालय की बात कर लेते हैं तो वर्ष 1916 में हुआ है दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी सही आंसर हो जाएगा। पटना उच्च न्यायालय का प्रथम मुख्य न्यायाधीश की बात करते हैं तो सर एडवर्ड एस चैम्स चामियार थे, ठीक है। सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना जो है किसने किया था? अगर हम सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की बात कर लेते हैं तो गोपाल कृष्ण गोखले हो जाएंगे, जो कि ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमारा यहाँ पे ए सही उत्तर हो जाएगा। ये स्थापना हुआ कब था? तो याद रखिएगा 1905 में जो है इसका स्थापना हुआ था।
भारत का अनुमानित रक्षा खर्च पूछ रहा है, रक्षा खर्च, तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा सकल घरेलू उत्पाद का 2.5% हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पर 17 का ए हो जाएगा। देखिए भारत का रक्षा बजट जो है यूएसए और चीन के बाद सबसे बड़ा रक्षा बजट है। किस वर्ष सिक्किम भारतीय संघ का 22वां राज्य बना है? कौन से वर्ष में? तो ये बना है वर्ष 1975 में, ऑप्शन नंबर डी। अब इसको समझ लेते हैं। देखिए भारतीय संविधान के 35वें संविधान संशोधन 1975 के द्वारा सिक्किम को संरक्षित राज्य घोषित किया गया है, ठीक है, 1975 में। आज़ादी के बाद भारत और नेपाल के बीच प्रथम शांति और मित्रता संधि किस वर्ष काठमांडू में हस्ताक्षरित दोस्तों किया गया था? तो ये किया गया था वर्ष 1950 में किया गया था। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा, वर्ष 1950 में। देखिए वर्ष 1950 के संधि में व्यापक व्यापार रिया, रियासत व्यापार रियायत के साथ जो है पारगमन संधि महत्वपूर्ण प्रावधान था। आगे हमारा कुछ मैथ्स का भी क्वेश्चन दिया गया है, तो आराम से आप ग्रुप में ज्वाइन होकर बना सकते हैं। अगला है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? देखिए आप चार सेट लगाए होंगे तो आप नोटिस किए होंगे कि आपका कांग्रेस अधिवेशन या फिर कांग्रेस जितना भी आपका क्वेश्चन बनता है ये आपको हर एक सेट में या फिर हर एक प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में आपको देखने को मिलेगा। देखिए इसमें भी आपका कांग्रेस अधिवेशन या फिर कांग्रेस की प्रथम महिला जो प्रथम अंग्रेज, ये सब आपका देखिए क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है। तो कांग्रेस आपको अच्छे से याद रखना है। एनी बेसेंट हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे हमारा क्वेश्चन क्या है, ये सब आपका मैथ्स का क्वेश्चन दिया गया है, तो आराम से आप ग्रुप में ज्वाइन हो जाएंगे और सेट बनाएंगे, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे। बोला है कि अगला हमारा जो है 101 से हमारा जीके जीएस जो है दोस्तों दिया हुआ है, तो चलिए 101 से ही हम देख लेते हैं, क्योंकि मैथ्स और रीजनिंग दोस्तों यहाँ पे देखिए थोड़ा सा बनाने में पॉसिबल नहीं हो पाता है क्योंकि पेन नहीं है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत है? देखिए विटामिन ए की बात कर लेते हैं तो गाजर दोस्तों जो है हमारा सर्वोत्तम स्रोत माना जाता है, ऑप्शन नंबर हमारा ए हो जाएगा। देखिए गाजर में कैरोटीन पाया जाता है, गाजर में कैरोटीन पाया जाता है, आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगर हम विटामिन बी वन की बात करते हैं तो विटामिन बी वन को थायमिन कहते हैं। क्या कहते हैं? थायमिन। भारत में जंगली गधे यानी घोड़े खुर निम्नलिखित में से कहाँ पर पाए जाते हैं? तो ये कहाँ पर देखने को मिलते हैं? तो कच्छ के रन में, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। देखिए कच्छ का रन दोस्तों कहाँ पर है? तो गुजरात में स्थित है। ये पॉइंट आप अच्छे से याद रखिएगा। और वही अगर हम बात कर लेते हैं जैसे मानस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो असम में हाथी के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? हाथी के लिए। आगे है कि जब बैरोमीटर का पारा अचानक गिर जाए तो यह किसका घोतक है? दोस्तों यह किसका घोतक है? तो आंधी या फिर झंझावात की संभावना होता है। ऑप्शन नंबर जो है हमारा यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। बैरोमीटर का पाठ्यांक जब धीरे धीरे नीचे गिरता है तो वर्षा होने की संभावना होती है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन बायोस्फीयर रिजर्व या फिर सुरक्षित जीवमंडल नहीं है? देखिए इसका सही उत्तर हमारा हो जाएगा मन्नार की खाड़ी। ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारा ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। बाकी नीलगिरी, सुंदरवन, काजीरंगा ये सब हमारा जो है सुरक्षित जीवमंडल के अंतर्गत आता है। निम्नलिखित में से कौन पोलियो का कारण है? बताइए इनमें से हमारा कौन पोलियो का कारण है? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा वायरस। वायरस से हमारा पोलियो होता है और पोलियो रोगी का रीढ़ जो है अंग प्रभावित होता है, ठीक है। और 24 अक्टूबर को पोलियो दिवस के रूप में मनाते हैं, 24 अक्टूबर को, आप इच्छा से याद रखेंगे। अगर अगला प्रश्न है कि ज्वालामुखी रिंग ऑफ फायर या फिर घेरा किस महासागर से संबंधित है? ये कौन से महासागर से संबंध रखता है? तो प्रशांत महासागर से। ऑप्शन नंबर हमारा ए सही उत्तर हो जाएगा। देखिए ज्वालामुखी क्रिया पृथ्वी के आंतरिक हलचल यानी गैस से होता है और ज्वालामुखी के विस्फोट से जलवाष्प, गैस, मैग्मा आदि निकलता है। अगला है कि एलिसा जांच किस रोग की पहचान करती है? एलिसा जांच, अगर हम एलिसा जांच की बात कर लेते हैं तो एड्स। दोस्तों एलिसा, एलिसा टेस्ट, टेस्ट जो होता है टेस्ट, इससे एड्स का पता चलता है, ठीक है। तो आंसर हमारा यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि अंगोरा ऊन किस पशु से प्राप्त किया जाता है? अंगोरा ऊन, देखिए अब समझिएगा कि अंगोरा ऊन दोस्तों हमारा खरगोश से प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर हमारा ए हो जाएगा। वही अगर हम बात करते हैं मेरियो ऊन, तो ऑस्ट्रेलिया का विश्व विख्यात ऊन है और मेरियो ऊन का ऑस्ट्रेलिया सर्वाधिक निर्यात करता है, ठीक है। आगे हमारा क्वेश्चन क्या है, जैसे क्वेश्चन नंबर 109 बोला कि सबसे अधिक प्याज उत्पादन करने वाला राज्य हमारा कौन सा है? अगर हम सबसे अधिक की बात करते हैं तो महाराष्ट्र हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। देखिए प्याज में सल्फर गंधक पाया जाता है। प्याज जो है दोस्तों लिलियसी कुल का पौधा होता है। प्याज का शुष्क जो है आपका यानी सल्क जो होता है कंद हम खाते हैं, यानी कंद वाला जो हिस्सा है हम उसको खाते हैं, बीच वाला हिस्सा। निम्नलिखित में से कौन सा ब्लड ग्रुप जो है सर्वव्यापक ग्रहण, ग्रहणता जो है रखता है? आंसर हमारा हो जाएगा option number C A B हो जाएगा। Blood group A B, option number हमारा सी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा खाद्य स्रोत जो है लोहे का सर्वोत्तम स्रोत है? तो लोहे का सबसे सर्वोत्तम स्रोत माना जाता है आपका सेब, ऑप्शन नंबर ए। देखिए चावल, गेहूं कार्बोहाइड्रेट का अच्छा स्रोत माना जाता है और वही अगर हम बात करते हैं नारंगी विटामिन सी का अच्छा स्रोत होता है, ठीक है, जो नारंगी दिया गया है विटामिन सी का अच्छा स्रोत होता है। कि एक लोहे की गेंद पारद या फिर मरकरी से भरी बाल्टी में गिराई जाती है तो क्या होता है? आंसर हमारा हो जाएगा यह पारे या फिर पारद की सतह पर तैर तैरेगी। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बारह का बी सही उत्तर हो जाएगा। अब इसको समझ लेते हैं, जैसे बर्फ का घनत्व दोस्तों सबसे यानी बर्फ का घनत्व कम होने के कारण जो है जल पर तैरता है और समुद्र की जल के घनत्व नदी जल से अधिक होता है। ये भी पॉइंट आपको अच्छे से याद रखना है।
चलिए आगे हमारा है कि बीस हज़ार हर्ट्ज यानी सॉरी माफ़ कीजिएगा, बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज आवृत्ति की ध्वनि निम्नलिखित में क्या है? तो इनमें से पूछ रहा है क्या है दोस्तों, तो श्रव्य या फिर ऑडिबल ध्वनि हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा जो है तेरह का डी सही आंसर हो जाएगा। और देखिए अगर हम बात करते हैं जैसे जो बीस हज़ार यानी बीस हर्ट्ज से कम की आवृत्ति को हम क्या कहते हैं, अवश्रव्य तरंग कहते हैं। बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति को हम पराश्रव्य तरंग कहते हैं। ठीक है, आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। अगला है कि तीन तत्व जिनका उपयोग रासायनिक उर्वरकों में सर्वाधिक होता है, तो ये आपका हो जाएगा नाइट्रोजन, पोटेशियम और phosphorus. Nitrogen, potassium, phosphorus, option number हमारा यहाँ पे बी सही हो जाएगा। चलिए आगे हमारा है कि दही का खट्टापन निम्नलिखित के कारण होता है, यानी किसके कारण दोस्तों हमारा दही का खट्टापन होता है। देखिए इसका सही उत्तर हमारा जो है पंद्रह का हो जाएगा लैक्टिक एसिड। लैक्टिक एसिड हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी। अब नींबू की बात कर लेते हैं तो नींबू में दोस्तों साइट्रिक अम्ल पाया जाता है और इमली में टार्ट्रिक अम्ल देखने को मिलता है। और वही अगर हम बात कर लेते हैं संतरा में तो साइट्रिक अम्ल दोस्तों यहाँ पे यानी साइट्रिक एसिड देखने को मिलता है। डेसिबल का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके मापन के लिए होता है? डेसिबल का प्रयोग, देखिए डेसिबल की बात करते हैं तो ध्वनि की तीव्रता हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा सी हो जाएगा। देखिए पचासी डेसिबल से अधिक की ध्वनि मानव के लिए हानिकारक माना जाता है और भारत में मानक ध्वनि की बात करते हैं तो साठ डेसिबल है, साठ डेसिबल हो जाएगा। वायुमंडल में ट्रोपोस्फीयर के ऊपर कौन सी परत जो है पाई जाती है? सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा स्ट्रेटोस्फीयर, ऑप्शन नंबर हमारा सत्रह का ए सही हो जाएगा। कैल्शियम की आवश्यकता निम्नलिखित में से किस आ, किस निमित्त है, यानी किसमें नियमित या फिर किसमें है? तो अठारह का उत्तर हमारा हो जाएगा हड्डियों के विकास के लिए। ठीक है, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही उत्तर हो जाएगा। देखिए हड्डियों में कैल्शियम के अतिरिक्त फास्फोरस अधिक मात्रा में पाया जाता है और पोटेशियम नाइट्रेट का प्रयोग दोस्तों बारूद बनाने में होता है। निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन जो है जल में घुलनशील होता है? देखिए बीसी, विटामिन बी सी जल में घुलनशील है, बाकी सब वसा में होता है। तो बी और सी देखिए कहाँ पर दिया गया है, ऑप्शन में आप देखेंगे तो हमारा जो है ऑप्शन नंबर डी में दोस्तों विटामिन बी विटामिन सी दिया गया है। देखिए विटामिन बी और सी ये सब हमारा जो है जल में घुलनशील है, बाकी इसको छोड़ करके सब हमारा वसा में घुलनशील है। तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। बिहार पंचायती राज अधिनियम 2006 में दो ग्राम सभा की बैठकों के बीच अधिकतम कितनी अवधि जो है निर्धारित है? अधिकतम कितनी अवधि दोस्तों यहाँ पे निर्धारित किया गया है? तो यह आपका हो जाएगा तीन महीना। ऑप्शन नंबर हमारा बीस का सी सही उत्तर हो जाएगा। देखिए लोकसभा या फिर विधानसभा की दो बैठकों की अधिकतम जो अवधि होता है ये आपका छः महीना होता है। कितना दोस्तों? छः महीना होता है। आप इसको अच्छे से नोट कीजिएगा। वही अगर हम बात करते हैं जैसे हमारा जो अनुच्छेद चालीस होता है इसके अधीन राज्य ग्राम सभा या फिर गठन कर, कर उसे अधिकार की शक्ति प्रदान करता है। ठीक है, अगला हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे मिलान करके बताना है कॉलम एक्स और कॉलम वाई को। चलिए मिला लेते हैं। अगर हम कृष्णा की बात करते हैं तो ये आपका हो जाएगा महाबलेश्वर हो जाएगा, गोदावरी आपका हो जाएगा नासिक, ब्रह्मपुत्र का आपका हो जाएगा सांगपो और नर्मदा का आपका हो जाएगा अमरकंटक। तो आंसर हमारा दोस्तों यहाँ पे क्या होगा, ऑप्शन यहाँ पे हमारा ए सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, बोला है कि अपील की सुनवाई में ग्राम कचहरी में न्यूनतम पंचों की गणपूर्ति नियमतः क्या होनी चाहिए। नियमतः अगर हम देखें क्या होनी चाहिए तो सात होना चाहिए दोस्तों, सात। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा। देखिए लोकसभा और विधानसभा में गणपूर्ति के लिए कुल सदस्यों का दस परसेंट होना आवश्यक होता है। कोरम के अभाव में अगर दिखाए तो कोई वैध कार्य नहीं हो सकता है। अगला है कि ग्राम सभा एक या अधिक संख्या में निगरानी समिति का गठन कर सकती है। इस समिति का गठन किन से किया जा सकता है? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा ऐसे व्यक्तियों से जो ग्राम पंचायत के सदस्य न हो। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे तेईस का डी हो जाएगा। अगला है ग्राम पंचायत के चुने हुए सदस्य उप मुखिया या उप, उप मुखिया का चुनाव करते हैं। उप मुखिया के निर्वाचन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य जो है सही नहीं है, यानी कौन हमारा इसमें गलत है। गलत की बात करते हैं तो उपमुखिया के चुनाव में मुखिया मतदान मतदाता होता है, जो कि ये गलत हो जाएगा, मतदाता नहीं होता है। बाकी निर्वाचन में मतों की बराबरी की स्थिति में विजेता का निर्णय जो है लॉटरी द्वारा होता है। राज्य निर्वाचन आयोग के आ, क्या लिखा गया पर्यवेक्षण एवं नियंत्रण में ग्राम पंचायत अपनी पहली बैठक में उपमुखिया का चुनाव करेगा। उपमुखिया के निर्वाचन में मुखिया मतदाता नहीं होगा, ठीक है, वही आपका ऑप्शन नंबर ए में था। बोला कि मुखिया स्व हस्ताक्षरित आवेदन देकर अपने पद का परित्याग कर सकता है। बिहार पंचायती राज अधिनियम 2006 के अंतर्गत उसे अपना आवेदन किसे प्रेषित करना होता है या फिर किसे करना होगा? आंसर हो जाएगा जिला पंचायती राज पदाधिकारी। ऑप्शन नंबर हमारा जो है 25 का डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान का कौन सा प्रावधान दल बदल निरोध से संबंध रखता है? आंसर हो जाएगा दसवीं अनुसूची। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा। अब देखिए दसवीं अनुसूची की बात करते हैं तो ये आपका किससे संबंध रखता है? तो बावनवां संविधान संशोधन, और ये आपका उन्नीस सौ पचासी में हुआ था। ये आपको अच्छे से याद रख लेना है। आगे है कि भारतीय संविधान की धारा एक सौ अंठानवे में धन विधेयक पारित करने की विधि प्रावधानित है। यदि विधान परिषद धन विधेयक को रोक लेता है तो उसे वापस करने से मना कर देता है। तो कितने दिनों के बाद इसे धन इसे विधेयक को दोनों सदनों से पारित माना जाएगा? दोनों सदनों से पारित माना जाएगा। तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा चौदह दिन। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्यावन का ए नागरिकों के मौलिक कर्तव्य से संबंधित है। इस संविधान संशोधन से इसे लाया गया है।
देखिए इसका उत्तर हमारा हो जाएगा बयालीसवां संविधान संशोधन, ऑप्शन नंबर बी। अब इसको समझते हैं कि जो आपका बयालीसवां संविधान संशोधन है दोस्तों ये हुआ कब था? तो उन्नीस सौ छिहत्तर में मौलिक कर्तव्य सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश के आधार पर उन्नीस सौ छिहत्तर में आपका लागू हुआ है। ठीक है, तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है दोस्तों एक सौ उनतीस नंबर, बोल रहा है कि चौहत्तरवें संविधान संशोधन का संबंध निम्नलिखित में से किस संस्था से है? ये कौन सी संस्था से है? तो नगर पालिका से है। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे उनतीस का बी सही हो जाएगा। हाल ही में या फिर हाल में आंध्र प्रदेश से अलग कर एक नए राज्य तेलंगाना का गठन हुआ है, इससे भारतीय संविधान के किस सूची में परिवर्तन होता है? देखिए इसका सही उत्तर हमारा हो जाएगा अनुसूची एक, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे ए हो जाएगा। वर्तमान की बात करते हैं तो बारह अनुसूची है और मूल संविधान की बात करते हैं तो उस टाइम आठ अनुसूची था। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जो है पा, राज्य पार्टी है? अगर हम राज्य पार्टी की बात करते हैं तो बहुजन समाज पार्टी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा इकतीस का डी हो जाएगा। देखिए पार्टी के मान्यता चुनाव आयोग देता है और बहुजन पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो काशी राम थे उन्नीस सौ चौरासी में। प्रथम लोकसभा के स्पीकर कौन थे? अगर हम प्रथम लोकसभा स्पीकर की बात कर लेते हैं, बताइए कौन थे? सही आंसर हमारा बत्तीस का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बत्तीस का करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा option number A G V Mavalankar. Option number दोस्तों हमारा ए सही उत्तर हो जाएगा। सोलहवीं लोकसभा में सुमित्रा नंद सुमित्रा महाजनपद लोकसभा की अध्यक्ष थी। नेक्स्ट हमारा क्या है, निम्नलिखित में से किस राज्य में विधानमंडल का ऊपरी सदन या फिर विधान परिषद नहीं है? आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल। ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारा यहाँ पे तैंतीस का जो है सी सही उत्तर हो जाएगा। देखिए भारतीय शासन एक्ट जो है उन्नीस सौ पैंतीस के अधीन प्रथम बार छह राज्यों में विधान परिषद का जो है दोस्तों गठन किया गया था। बिहार में लोकसभा की चालीस सीटें हैं, राज्यसभा की सीटें जो हैं कितनी बिहार में हैं? तो बिहार में राज्यसभा का सीट पूछ रहा है कितना है, तो आप अच्छे से याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, सोलह हो जाएगा दोस्तों, सोलह ऑप्शन नंबर डी। देखिए विधान यानी बिहार में विधानसभा में करीबन दो सौ तिरालीस सदस्य होते हैं और बिहार विधान परिषद में सेवेंटी फाइव सदस्य होते हैं। आगे है कि दो हज़ार ग्यारह की जनगणना में बिहार के अनुमानित आबादी क्या है? देखिए अगर हम अनुमानित आबादी की बात करते हैं तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा दस करोड़। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही उत्तर हो जाएगा। करीबन दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन व्यक्ति बिहार में हैं। देश का करीबन eight eight point six zero percent है।
अगला कि सामान्यतः विधानमंडल के ऊपरी सदन के सदस्य सदस्यों की कुल संख्या निचले सदन की कुल संख्या कितनी है? देखिए अगर हम 36 की बात कर लेते हैं तो ये आपका हो जाएगा एक तिहाई होनी चाहिए, एक तिहाई होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पे बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला है कि बिहार राज्य में कुल कितने जिले हैं? अगर बिहार में अगर हम जिलों की संख्या की बात करते हैं तो अड़तीस हो जाएगा दोस्तों, अड़तीस, ऑप्शन नंबर सी। अगर हम अड़तीसवां जिला की बात करते हैं, हमारा कौन सा अड़तीसवां जिला है? तो अरवल को दोस्तों बनाया गया है अड़तीसवां जिला। बिहार में कुल नौ मंडल हैं, सॉरी नौ प्रमंडल हैं, नौ प्रमंडल हैं और बिहार में 101 अनुमंडल हैं। बिहार में 534 प्रखंड हैं। बिहार में 17 नगर निगम है। ये सब आपको देखिए जानना जरूरी है, ठीक है। चलिए आगे है कि मैकमोहन रेखा भारत और चीन की सीमा तय करती है। डुरंड रेखा किन दो देशों की सीमा तय करती है? तो ये सब आपको क्वेश्चन लूसेंट में मिल जाएगा, ठीक है। तो आंसर देखिए हमारा हो जाएगा पाकिस्तान और अफगानिस्तान, पाकिस्तान और Afghanistan, option number A. Next हमारा है कि फीफा विश्व कप 2014 का आयोजन जो है किस देश में हुआ है? 2014 की बात करते हैं तो ब्राजील में हुआ है, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। और आप इसको समझ लेते हैं, जैसे 12 जून से 13 जुलाई 2014 तक फीफा वर्ल्ड कप का आयोजन हुआ है। अगला है कि ब्लड कैंसर को आमतौर पर इस नाम से जाना जाता है, ब्लड कैंसर को तो हम इसको जानते हैं दोस्तों leukaemia, leukaemia option number B. अगला है कि मंगलयान 5 नवंबर 2013 को श्रीहरिकोटा यानी श्रीहरिकोटा से प्रक्षेपित किया गया। श्रीहरिकोटा किस राज्य में अवस्थित है? तो यह आपको कहाँ पर देखने को मिलता है श्रीहरिकोटा, बताइएगा। तो आंध्र प्रदेश में है दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा जो है इकतालीस का डी हो जाएगा। उस देश को इंगित करें जहां से ब्रह्मपुत्र नदी नहीं गुजरती है। तो म्यांमार से दोस्तों नहीं गुजरता है, बाकी चीन, बांग्लादेश, म्यांमार, भारत से गुजरता है। अगर हम ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई की बात करते हैं तो 2900 किलोमीटर है। कितना है? 2900 किलोमीटर। ब्रह्मपुत्र नदी भारत में करीबन 916 किलोमीटर बहती है। अगला है कि सायना, सायना नेहवाल किस खेल से जुड़ी हुई है? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा बैडमिंटन से, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है किनन स्टेडियम किस शहर में अवस्थित है? किनन स्टेडियम तो यह आपको देखने को मिलता है जमशेदपुर में दोस्तों, जमशेदपुर ऑप्शन नंबर डी। और जमशेदपुर कहाँ पर है बताइएगा, तो ये आपको झारखंड में देखने को मिलता है। अगला कि फिजी की राजधानी कौन सी है? अगर हम फिजी की बात करते हैं तो ये आपका हो जाएगा सूबा, सूबा हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर 45 का ये हो जाएगा। फिजी प्रशांत महासागर में अवस्थित है। फिजी में भारतीय मूल की जनसंख्या दोस्तों अधिक है।
नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि शूद्रक ने मृच्छकटिकम नामक प्रसिद्ध नाटक की रचना की जो संस्कृत भाषा में थी। मृच्छकटिकम का अर्थ क्या होता है? देखिए अगर हम मृच्छकटिकम की बात करते हैं तो मिट्टी की छोटी गाड़ी, मिट्टी की छोटी गाड़ी, ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पे बी सही उत्तर हो जाएगा। कुचिपुड़ी किस प्रदेश का लोक नृत्य है? देखिए कुचिपुड़ी आप सभी को पता ही होगा आंध्र प्रदेश का है दोस्तों, आंध्र प्रदेश का। वही अगर हम बात करते हैं तमिलनाडु का तो भारतनाट्यम जो है हमारा तमिलनाडु का है। और एक हमारा जो फेमस होता है जैसे मणिपुर का मणिपुरी हो जाएगा, ओडिसी का हमारा उड़ीसा हो जाएगा, और कथकली और मोहिनीअट्टम दोस्तों केरला का है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हमारा है निम्नलिखित पुस्तकों में से कौन सी पुस्तक मुंशी प्रेमचंद्र द्वारा जो है लिखित नहीं है? तो लिखित नहीं है तो गोरा। अब देखिए गोरा किसका है दोस्तों? तो रविन्द्रनाथ टैगोर की पुस्तक है गोरा, रविन्द्रनाथ टैगोर का ही है। बाकी अगर हम बात कर लेते हैं जैसे यहाँ पे दिया गया है मुंशी प्रेमचंद का, तो गोदान प्रेमचंद की श्रेष्ठतम कृति माना जाता है। ठीक है, वर्ष 2014 में चौदह के लिए भारत रत्न पुरस्कार निम्नलिखित में से किस किन्हें मिला है? तो ये मिला है एस आर तेंदुलकर और professor C N R Rao को मिला है। ठीक है, सचिन तेंदुलकर को। अगला हमारा दोस्तों क्या बोला है, जैसे पचास नंबर क्या है, बोला कि Bhopal a prayer, Bhopal a prayer for rain a film है जो हाल में प्रदर्शित हुई और औद्योगिक दुर्घटना पर आधारित है। तीन तीन दिसंबर द्वारा तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल में कौन सी गैस का रिसाव वास्तव में हुआ था? भोपाल से संबंध आपका है जो गैस रिसाव हुआ था, तो ये आपको हो जाएगा मिथाइल आइसोसाइनाइड हो जाएगा दोस्तों, मिथाइल आइसोसाइनेट, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी हो जाएगा। ठीक है, तो यहीं पर देखिए हमारा जो है क्वेश्चन समाप्त हो जाता है। अब आप सब लोग comment कीजिएगा कि 75 देखिए हमारा क्वेश्चन होता है जीके जीएस का प्लस।